अगर ये दो चीजें आपस में छूती हैं तो उस समय आपके अंदर कई पहलू स्पष्ट हो जाते हैं। कई पहलुओं का मतलब है आपके विचार स्पष्ट हैं, आपकी भावनाएँ स्पष्ट हैं और इस बात का बहुत स्पष्ट बोध है कि आपके आसपास क्या हो रहा है। योग का संबंध फिटनेस से नहीं है, फिटनेस सिर्फ एक नतीजा है। महत्वपूर्ण चीज है जीवन की सही ज्यामिति पाना, क्योंकि भौतिक ब्रह्मांड पूरा ज्यामिति ही है।
ऐसा क्यों है कि आप जहाँ भी जाते हैं, उपदेश देने के लिए या किसी विषय पर बात करने के लिए, आप एक खास मुद्रा में बैठते हैं? अपने बाएँ पैर से सैंडल निकालकर बायां पैर ऊपर और दाहिना पैर नीचे ज़मीन पर। यह आपका स्टाइल है या ये या यही बैठने का सही तरीका है?
जिसे हठ योग कहते हैं, शारीरिक मुद्रा, ये शरीर को इस तरह से संचालित करता है कि आप एक तरह की ज्यामितीय सटीकता को पालें कि आपकी ज्यामिति सृष्टि की व्यापक ज्यामिति की सीध में हो, ताकि आप हमेशा तालमेल में रहें, कभी बाहर ना हो। और आप कितने संतुलित हैं, कितने स्पष्ट रूप से चीजों को देखते हैं और कितनी अच्छी तरह चीजों को करते हैं, ये सिर्फ इस पर निर्भर करता है कि आप अपने आसपास की हर चीज से कितने तालमेल में हैं। वो चाहे लोग हों या पेड़ या जीवन या सिर्फ जगह, क्या आप उनके साथ तालमेल में हैं या नहीं, यही तय करेगा कि आप दुनिया में कितनी सहजता से बिना टकराव के काम करते हैं। अब मैं हर समय इस तरह नहीं बैठता, सिर्फ तब जब मैं बोलता हूँ। मैं कैसे बैठा हूँ अगर मुझे समझाना हो तो इसके कई पहलू हैं। एक सरल पहलू है कि बाईं एड़ी, बाईं एड़ी, बाईं एड़ी पर एक स्थान होता है जिसे आजकल मेडिकल साइंस अकीलीज कहता है। आपने अकीलीज के बारे में सुना है? आपने उस आदमी के बारे में सुना है अकीलीज? आपने वो मूवी देखी है? आपने वो मूवी नहीं देखी? ट्रॉय आपने नहीं देखी? अरे मासूम लड़का। तो आप अपने अकीलीज को वहाँ रखते हैं जिसे आपके शरीर में मूलाधार या गुदा द्वार कहते हैं। अगर ये दोनों चीजें आपस में छूती हैं तो उस दौरान आपके अंदर कई पहलू स्पष्ट हो जाते हैं। कई पहलुओं का मतलब है कि आपके विचार स्पष्ट हैं, आपकी भावनाएँ स्पष्ट हैं और इस बात का बहुत स्पष्ट बोध है कि आपके आसपास क्या हो रहा है। आपने सुना है कि अकीलीज मारा गया था क्योंकि उसकी एड़ी में एक तीर लगा था। आप नहीं मानते कि अगर कोई आपकी एड़ी को चोट पहुंचाए तो आप मर जाएँगे, है कि नहीं? लेकिन अकीलीज उसी तरह मरा और भारत में एक और इंसान है जिसकी मौत उस तरह से हुई, उससे बहुत पहले।
कल उसका जन्मदिन था, कृष्ण जन्माष्टमी। उनकी मौत भी इसी तरह हुई। इसका मतलब आपको यह बताना है कि उन्हें बहुत दक्षता से मारा गया था। बस आपका गला काटकर या सिर फोड़कर नहीं, बल्कि बस अकीलीस पर निशाना लगाकर, इसलिए उन्हें मरना पड़ा। तो शरीर में एक सिस्टम, एक ऊर्जा प्रणाली होती है। अगर अकीलीस का वो स्थान आपके मूलाधार को छूता है जब आप इस तरह बैठते हैं, तो एक संतुलन आता है
That you don't take any sides.
जिससे आप किसी का पक्ष नहीं लेते। देखिए, हम सभी के पास अपनी राय, सोच, विचारधारा, चीजें, जीवन का अपना अनुभव होता है। जीवन के आपके अपने अनुभव और जो छाप आपके मन पर पड़ी है वो उस हर चीज पर असर डालती है जो आप देखते हैं। आप इस व्यक्ति को पसंद करते हैं, आप इस व्यक्ति को पसंद नहीं करते, आप उस व्यक्ति से प्यार करते हैं, आप इस व्यक्ति से नफरत करते हैं। ये सब इसीलिए है क्योंकि आप लगातार अपनी राय बना रहे हैं। लेकिन अगर आप वाकई जीवन को जानना चाहते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि आप कोई राय न रखें। आप हर चीज को नए सिरे से देखने के लिए तैयार हैं, अपने जीवन के हर पल में एकदम नए रूप में। अपने जीवन के हर पल में लोगों के लिए यह समझना बहुत मुश्किल है। जो लोग मेरे साथ 30-35 साल से हैं, हर दिन वो मेरे साथ होते हैं, मेरे साथ काम करते हैं, कई सारी चीजें करते हैं, फिर भी उनके बारे में मेरी कोई राय नहीं है। जब मुझे कोई काम करना होता है, सिर्फ तभी मैं उनकी योग्यता और बाकी चीजों पर गौर करता हूं, लेकिन किसी के बारे में मेरी कोई राय नहीं है जो इतने लंबे समय से मेरे आसपास है। अब तक आपने अपनी राय बना ली होगी, लेकिन मैंने नहीं, क्योंकि यही आध्यात्मिक प्रक्रिया का सार है कि हम लगातार हर जीवन को एक संभावना के रूप में देखते हैं। यकीनन संभावना और हकीकत के बीच एक दूरी होती है। कुछ में उस दूरी को तय करने की हिम्मत और लगन होगी, कुछ में उस दूरी को तय करने की हिम्मत और लगन नहीं होगी। लेकिन हर जीवन एक संभावना होता है। अगर आप उस संभावना को खुली रखना चाहते हैं तो आप कभी किसी के बारे में किसी तरह की राय कायम नहीं करते। अच्छी, बुरी या भद्दी, आप ऐसी राय कायम नहीं करते। आप बस उन्हें अभी देखें, वो अभी इस पल कैसे हैं। मेरे लिए बस वही मायने रखता है। आप कल कैसे थे इससे मुझे मतलब नहीं है, आप कल कैसे होंगे हम देखेंगे। कल को बनाया जाना चाहिए, उसे अभी से निर्धारित नहीं करना चाहिए, है ना? शरीर की एक खास ज्यामिति होती है। अगर आप शरीर की ज्यामिति को अच्छी तरह मैनेज करते हैं तो आप, मैं आपको बता रहा हूं, अभी लोग, पश्चिमी संस्कृतियां ये प्रचार कर रही हैं कि योग एक दूसरी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है। उसके बजाय आप पिलाटेस कर सकते हैं, उसके बदले आप बॉक्सिंग कर सकते हैं, उसके बजाय आप टेनिस खेल सकते हैं। देखिए, अगर आप सिर्फ फिट होना चाहते हैं तो जाकर कहीं दौड़िए, पहाड़ चढ़िए, टेनिस खेलिए, कुछ कीजिए।
योग का संबंध फिटनेस से नहीं है, फिटनेस उसका सिर्फ एक नतीजा है। महत्वपूर्ण चीज है जीवन की सही ज्यामिति पाना, क्योंकि भौतिक ब्रह्मांड पूरा ज्यामिति ही है। अब यह इमारत यहाँ खड़ी है, ये कितने समय तक यहाँ रहेगी, ये आज हमारे सिर पर गिर जाएगी या लंबे समय तक टिकी रहेगी, ये दरअसल इस पर निर्भर करता है कि इसकी ज्यामिति कितनी सटीक है। यही बात शरीर पर लागू होती है, यही बात ग्रहों पर लागू होती है, यही बात ब्रह्मांड पर लागू होती है, यही बात हर चीज पर लागू होती है। पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, वो किसी स्टील के तार से बंधी हुई नहीं है, ये बस ज्यामिति की सटीकता है, है ना? थोड़ा भी ज्यामिति से अलग अगर ऐसा हो तो ये हमेशा के लिए गायब, और यही आपके लिए भी सच है। अगर आप अपनी मूलभूत ज्यामिति से दूर जाते हैं तो आप खत्म।
It's very important at an early age, you do the right things to bring a right sense of geometry.
ये बहुत महत्वपूर्ण है कि कम उम्र से ही आप सही ज्यामिति लाने के लिए सही चीजें करें, फिर आप जीवन से गुजरने के योग्य बन जाते हैं। जो लोग सोचते हैं कि उनके साथ सिर्फ अच्छी चीजें होनी चाहिए, जाहिर है कि वो जीवन के लिए अयोग्य हैं, क्योंकि अगर आप नहीं चाहते कि मुश्किल स्थितियों से अच्छी तरह खुशी-खुशी कैसे गुजरें, फिर आप सभी संभावनाओं से बचेंगे, है ना? आप जीवन की सभी बड़ी संभावनाओं से सिर्फ इसलिए बचेंगे क्योंकि आप थोड़ी सी कठिनाई से बचना चाहते हैं। जब आप ज्यामितीय रूप से तालमेल की एक खास स्थिति में होते हैं, सिर्फ तभी आप किसी भी स्थिति से गुजरने के लिए तैयार रहते हैं, चाहे वो कुछ भी हो।